ओम श्री गणेशा नमा दोस्तों आपका हर्दिक स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चेनल एश्ट्रो यूग मी दोस्तों हो जाओ सावधान 13 अप्रेल से 21 अप्रेल के इन दिनों में होगा बहग्य हुदे जिससे आपकी किस्मत तूफान से भी तेज दोड़ेगी इन नवरात्रों के 9 दिनों में पूरे 5 साल बाद माता रानी का पूरा पूरा सिर्वाधा को प्राप्थ होने वाला है इन 9 दिनों में अब आपकी किस्मत सवर जाएगी क्योंकि दोस्तों माता रानी का सिर्वाध इन दिनों आपको सबसे अधिक मिले वाला है जिससे आपके गिरहों में बड़ा फेर बदल होगा जिससे आपके लिए बड़े ही सुब योगों का निर्माण होगा इस सुब परिवर्तन से आपको अनेको प्रिकार की बड़ी-बड़ी सफलताएं और बड़ी बड़ी खुशकब्रियों की प्राप्पी होने वाली है दोस्तों वो सफलता है और वो खुशकब्रिया कौन कौन सी है इसलिए आप इस वीडियो में अंतिता कवस्चे बने रहें और अंतिता का आप इस वीडियो को पूरा देखें इस वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि यह वीडियो आपकी रासी वालों के लिए अत्यांती महत्मून होने वाली है दोस्तो मातारानी के सच्चे भक्त इस वीडियो को अभी से लाइक कर दें और साथ ही अपने दोस्तों को सेर भी कर दें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्क्राइब करके बेल आइकन को ओल पर सिलेक्ट कर दें जिससे आप लोग को तक हमारी नहीं नहीं वीडियो समय समय पर पहुँच सके तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं दोस्तों हिंदू धरम में अने को देवी और देवताओं का वरणन मिलता है इनी देवी देवताओं में माता लक्षमी का पिर्मुकिस्तान है माता लक्षमी धन समरिद्धी वे सुक संपदा की देवी की रूप में सुक प्रिसिद्ध है और भगवान विश्मु की पत्नी है पारवती और सर्च्वती के साथ वह तिरदेवियों में से एक है दीपावली के त्योहार पर स्री गड़िश भगवान के साथ उनकी पूजा की जाती है जिसका उल्लेक रिंग वेद में भी मिलता है दोस्तों मातालक्षमी संपूर विश्व की माता है सारे जगत की ये स्वामीनी है दुर्गाप के रूप में इनका वाहन सिंग है मातालक्षमी की सवारी उल्लू, गरुड, हाती और सेसनाक है मातालक्षमी हमेशा कमल पर विराजमान रहती है दोस्तों माता लक्षिमी का सुभा बहुती चंचल होता है वे कभी भी एक जगे नहीं रुख सकती वे संपूर जगत का पालन करती है कहते हैं जिस घर में माता लक्षिमी का वास हो जाए वहाँ पर गरीबी, दरीदिर्दा, बिमारी, कलेश नहीं टिक पाती और वहाँ पर हमिसा धन का आगमन होता रहता है दोस्तों आज के समय में धन सबसे ज़्यादा महित्मुन हो गया है क्योंकि इसके बिना कोई कारिय नहीं हो पाता इसलिए मनुष से दिन रात धन कमाने की कोशिस करता है लेकिन वह तभी संबह है जब आपके उपर माता लक्षमे की किरपा बनी रही अगर आपके पास धन है तो इससे घर में खुसी आती है और आपके सारे बिगडे विकाम बनने लगते हैं धन पाने के लिए लोग कटिन परिस्रम करते हैं कुछ लोग चल कपट से भी जल्द से दल्द धन कमाने की कोशिस करते हैं लेकिन अमूमन लोगों की यही सिकायत होती है कि धन उनके पास आता है और जल्द ही चला जाता है इसलिए कहा जाता है कि धन सदेव इमानदारी से कमाना चाहिए क्योंकि वही धन हमारे सही काम आता है जियां दोस्तों दोस्तों देवी लक्षमी को धन की देवी कहा जाता है और कहा जाता है कि इनकी किरपा जिसकेसी के ऊपर हो जाती है उसका जीवन खुशियों से भर जाता है यह तो हम सबी जानते हैं इस दुनिया में सबी एक बराबर नहीं होते किसी की अमीरी और किसी की गरीबी उसकी महनत पर भी निर्वर करती है अगर कोई गरीब पैदा हुआ है तो वह अपनी महनत से और अमीर बन सकता है कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहे अमीर हो या गरीब उनके अंदर धनकमानी की चाहत बाकियों से अधिक होती ऐसे में हमारे गिरे नक्षत्रों में कोई भी परिवर्तन होता है तो उसका असर कुछ रासियों पर सकारात्मक बढ़ता है। दोस्तों आपको बता दें, जोतिष सास्तर के अनुसार अब ऐसा संयोग बन रहा है कि मालक्षमी आपके उपर महरबान हो रही है, जिससे आपकी सभी मनों कामनाएं पूरी होंगी, मालक्षमी की किरपा से आप लोगों की किसमत अब बदलने वाली है, आपके घर में मालक्ष से आपका मानसिक रूप से धर्मिक भावनाव का उदे होगा, आपके लिए यह संयोग बहुत ही अच्छा और सुब फल साबित होगा, जिहां दोस्तों, आपके जीवन साती के साथ संबंद मदूर होंगे, आराम करने के लिए आने वाले दिन आपके लिए बहुत ही सांदा रहेंगे, पती पतनी कहीं बाहर घूमने भी जा सकते हैं, आपकी मुलाकात विलक्षन लोगों से हो सकती है, दोस्तों ये दिन और आने वाले दिन आपकी लव लाइफ के लिए बहुत ही उचित साबित होंगे, साधी सुदा लोगों के लिए ये दिन पहले से भी जादा पत्ति मजबूत रहेगी, आपकी कलात्मक और रचनात्मक कारियों की पिरसंसा होगी, दोस्तों विर्थ के कारियों को करने से बचेए, आपकी समस्त मनों कामनाई अब पूरी हो ज앙एंगी, आपकी आर्टिक परेसानियों माल लेक्षिमी कैसे अर्सिर्वा से दूर होंगी दोस्तो आपको आने वाले समय में सरकारी नौकरी मिले के भी योग बन रहे हैं दोस्तो अपने जीवन साती के साथ आप किसी भी पिरकार की कोई भी जोड जबरदस्ती ना करें आपको कोई बहुत अच्छी खुसकवरी अब आपको मिल सकती है दोस्तों यदि आप खुद पर भरुसा रखेंगे तो आपके बिगडे हुए सभी कारिया बनेंगे आपके सभी कारिया माल लक्षमी के आसिरवा से पूरे हो जाएंगे दोस्तों अपना आत्मी स्वास आप कम नहोने दें धेरिया रखें आपको प्रेम प्रिस्ताओ भी मिल सकता है लव लाइफ की बात करें तो आपको अपना सच्चा प्यार अब मिल सकता है दोस्तों यदि आप अभी तक सिंगल हैं और किसी को पसंद करते हैं तो आप अपने प्यार का जहार भी कर सकते हैं दोस्तों अपने पार्टनरी की बात पर ध्यान दे वह जो कहना चाहता है या आपको बताना चाहता है उसे समझें और उसके मन का आप ध्यान रखें आपके प्रेमी रोमांटिक मूड में रहेंगे अपने जीवन साती के साथ आप अच्छे से पेशाएं दोस्तों आपको मालक लक्षमी के असरवास से पूरे होंगे दोस्तों स्वास्त के लिया से भी यह समय आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा नौकरी पेशा वाले लोगों की उन्नती होगी और समाज में उनका मान सम्मान बढ़ेगा दोस्तों आप अपने किसी योजना को भी कारे रूप दे सकते हैं दोस्तों मालक्षमी के असरवास से आपकी कुंडली में अब अचानक धनलाब के योग रहेंगे जिया दोस्तों मालक्षमी के असरवास से अब आपको अचानक धनलाब होगा जिया दोस्तों मालक्षमी का अब आपको पूरा-पूरा साथ मिलने वाला है जिसके कार सकते हैं, दोर आपने किसी जान पहचान की व्यक्ति से भी अचानक धन प्राप्त कर सकते हैं, दोस्तों आपको कोई आपका चाहने वाला कोई म Somewhere Gift भी दे सकता है या फिर किसी जान पहोचान से धन कमाने का कोई अच्छा मौका आपको प्राप्थ हो सकता है दोस्तो मालक्षमी के आशिरवास से इस बात के भी चांस है कि आपकी आने वाले समय में कोई लोटरी भी लग सकती है या फिर किसी प्रोपर्टी या वहन को बेचने में आपको डबल मुनाफ़ा हो सकता है दोस्तो इस बात का ध्यान रखते हुए कि आप इन मोकों को अपने हस से ना जाने दे दोस्तो ये धन आपके पास खुद कहीं से भी चल कर आ सकता है अच्छी बात यह है कि इसे हसिल करने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी और आपकी किस्मत का भी आपको अच्छा साथ मिलेगा दोस्तो आपके उपर मालक्षमी का अब आसिरुआद रहेगा बस जब भी आपको कोई नया आफसर मिले तो उसे अपने हस से ना जाने दे वैसे तो ये धन लाब छोटी ही चोटा ही होगा लेकिन आप मालक्षमी की पूझा पाट करके से बड़ा बना सकते हैं इसके लिए आप पिरतेक सुकुरवार को घी का दीपग मालक्षमी के सामने प्रिज्वलित करें साथ ही सुकुरवार को आप मातारानी के नाम का अप्वास भी रखें इससे आपको बहुत ज़्यादा लाब होगा मालक्षमी के आप पर विसे स्किर्पा होगी और आपके जीवार में धन से संबंदित कोई परिशानी नहीं होगी ये कहना गलत नहीं होगा मा लक्षमी के आसिरवास से अब आपको अपने जीवन में धन प्राप्त होने वाला है अने को पुरकार की बड़ी-बड़ी खुशियां अब आपको माता लक्षमी के आसिरवास से प्राप्त होने वाली है जिससे आप काफी पिरसन रहेंगे और खुश रहेंगे धन्यवाद दोस्तो जयमा लक्षमी